तो सर, लोकतंत्र की सेहत बनने के लिए चुनाव होता है और उस चुनाव में जरूरी है कि मुद्दे जनता के जहन में क्लियर हो कि किन मुद्दों को लेकर हम इस बार वोट डालने जा रहे हैं। तो Bikaner की जनता के जहन में कौन से मुद्दे हैं इस बार प्रमुख?
देखिए, इलेक्शन में हर बार की तरह इस बार भी जनता के मुद्दे रहते हैं विकास Bikaner का, जो कि आज तक स्वतंत्रता के बाद जो होना चाहिए तो वो नहीं हुआ है, चाहे शिक्षा का हो चाहे चिकित्सा का हो। आज भी Bikaner बिछड़ा हुआ है और अगर आप देखोगे तो Bikaner को छोटा गांव कहते हैं। क्यों कहते हैं कि यह विकास नहीं है? तो मैं तो इस मंच के माध्यम से यही कहना चाहूँगा, जो भी कैंडिडेट्स आए हैं या जो भी इसको सुन रहे हो, कृपया अपने Bikaner के विकास के लिए आवाज़ उठाएं। यही
तो Bikaner में क्या बीजेपी और कांग्रेस दोनों से उम्मीद अब नहीं है?
उम्मीद है, लेकिन जिस कदर का सुधार होना चाहिए वो नहीं हो रहा है।
किससे उम्मीद है, बीजेपी से कि कांग्रेस से?
हम तो जो भी कैंडिडेट खड़ा हो सबसे उम्मीद है। जीतना हारना तो अभी पता नहीं है कौन जीतेगा कौन हारेगा।
क्योंकि यहाँ पर आप कांग्रेस जीती रही है, मंत्री भी तीन तीन मंत्री हैं Bikaner जिले से, तीन मंत्री कैबिनेट में होने के पर भी कोई विकास नहीं हो पाया।
जिस कदर होना चाहिए उस कदर नहीं हो पाया आज तक Bikaner.
तो क्या विकास चाहिए था Bikaner में?
Bikaner में शिक्षा के हिसाब से, चिकित्सा के हिसाब से आज भी Bikaner काफ़ी पिछड़ा हुआ है। इंडिया का सबसे बड़ा गांव कहते हैं Bikaner को। आज़ादी के बाद आज तक वो राजनीतिक प्रभुत्व नहीं मिला जो मिलना चाहिए था, जिसके कारण इसका विकास हो सके। हम तो यही चाहते हैं कोई भी पार्टी जीते, बाकी जनप्रतिनिधि जनता की भावनाओं को ध्यान रखते हुए निरंतर विकास पे जोर दे।
वही मैं कह रहा हूँ, कौन कौन से ऐसे काम हैं जो अब तक होने चाहिए थे या फिर पुराने वक्त में पिछले चुनाव में वादे किए गए, वो वादे अभी तक अधूरे रहे?
सर, सबसे बड़ी समस्या हमारे यहाँ रेलवे फाटक की है ही, जो आज पिछले, जब मैं आज पैंतालीस साल का हो गया और जब मैंने समझ पकड़ी, मेरा पंद्रह साल की समझ पकड़ी, आज पच्चीस तीस सालों से मैं यही सुन रहा हूँ इसका समाधान हर जो भी नेता आता है, जो भी विधायक, एमपी, मंत्री तक आते हैं, यहाँ पे मुख्यमंत्री भी यहाँ आए हुए हैं, वो भी सब यही कहते हैं कि ये फाटक की समस्या इस बार हो जाएगी, आप हमारी सरकार बनाओ, वो कराओ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आज जनता वही, वो वही हालात जनता के वही है जो पहले थे, वही हालात वही अभी भी।
पिछली बार वादे किए गए थे।
बिल्कुल सर, मंत्री मुख्यमंत्री आके वादा करके गए यहाँ पर। वसुंधरा जी आए हैं, वो उन्होंने वादा किया था, Ashok Gehlot जी आए हैं, उन्होंने वादे किए हैं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं, वहाँ कोई सुनता नहीं है, सब लोग वैसे वही सबके कानों में ये, ये बड़ी समस्या है।
जी सर,
ये समस्या खत्म होनी ही नहीं है, क्योंकि कई नेता आए, कई बदल गए, कई सरकारें आई गई, पर इसका अभी तक समाधान नहीं हुआ।
नहीं तो ये, ये समाधान के वादे हर हमेशा होते रहे हैं।
जो है ना अंतर राष्ट्र राष्ट्रीय मतलब अपने देश के अंदर जो भी हो रहा है, तो उनको देख के यहाँ नहीं हो सकता कुछ।
इंटर स्टेट, हाँ,
दूसरे देशों को देखते छोटा सा है, यहाँ रेलगाड़ी जितनी भी आती थी सीधी जोधपुर ले जाते थे। जितने यहाँ से प्रोग्राम, और यहाँ सबसे बड़ा था जो बीकानेर का, वो सब जोधपुर ले गए।
शिक्षा विभाग, रेलवे विभाग, शिक्षा विभाग पूरा पहले
कोई भी है।
ऐसा बीकानेर के साथ, ऐसा बीकानेर के साथ क्यों किया गया?
बीकानेर में था। बीकानेर के साथ सर हो रहा है। अब देखो Ashok Gehlot जी ने कमजोर करने की कोशिश की है बीकानेर को। यहाँ से शिक्षा विभाग हमारा सब कुछ यहीं था, शिक्षा विभाग हब था, वो सारा का सारा बीकानेर से चला गया।
मतलब ये
रेलवे में, रेलवे में यहाँ, यहाँ से जो भी गाड़ी चालू होती थी राजस्थान में बीकानेर से चालू होती थी, अब वो वही जोधपुर से चालू हो रही है। मतलब बी-, बीकानेर से चाहे किसी पार्टी आई, बी-, बीकानेर को नुकसान पहुंचाया है, चाहे बीजेपी आई हो चाहे कांग्रेस सरकार आई हो, बीकानेर को बहुत ही बहुत ही बड़ा नुकसान पहुंचाया है।
इधर किसी को बोलना है जवाब नहीं तो ये सर
सबूत है ये इस बात का कि बीकानेर के अंदर इतने शानदार स्कूल हुआ करते थे, इतने शानदार स्कूल हुआ करते थे। यहाँ पे स्कूलों के अंदर क्लास के अंदर फर्नीचर ही नहीं है, मास्टर की तो बात ही छोड़ दो आप। ये शिक्षा विभाग का भट्टा बिठाया है गहलोत सरकार ने, और शिक्षा मंत्री डट के भ्रष्टाचार कर रहा है, खूब पैसे पैसे खा खा के और अपने सारे शिक्षा विभाग की ऐसी तैसी कर रहा है वो।
ट्रांसफर जितने भी टीचर्स के होते हैं सब पैसे लेके होते हैं, और जो नहीं दे उनको फट बाहर रूरल एरिया में फेंक देते हैं।
ये सबको खुल्लम खुल्ला चल रहा है,
हो रहा है ना, अबे अंदरूनी तो हो रहा है, खुल्लम खुल्ला ही है। जब नहीं होता तो क्या करें, होता है। मेरी मिसेज टीचर थी, मैं पूरी जिंदगी बाहर सर्विस करा ली, यहाँ नहीं लाया। मैं क्या खो खो का खेल है, अभी करवा के लाएंगे, किसी की सिफारिश करेंगे या कुछ करेंगे कुछ, तो फिर थोड़े दिनों बाद फिर वापस बाहर। और स्कूलों में टीचर
आज जो गहलोत सरकार है ना, वो तुष्टिकरण पर बहुत डिपेंड है। इसका जीता जाता उदाहरण अभी एक जयपुर में एक विशेष समुदाय का एक्सीडेंट हो गया, उसको 50 लाख रुपए दे दिए, डेयरी का बूथ दे दिए, उसके परिवार को, अ, नौकरी दे दी। रामगंज का रहने वाला था, जबकि हिंदुओं के साथ ऐसा नहीं होता। कन्हैयालाल दर्जी का गला काट दिया गया, सिर्फ उसको 5 लाख रुपए दिए। ये तुष्टिकरण नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। हम इससे बहुत असंतुष्ट हैं।
सारी तुष्टिकरण की राजनीति है।
तुष्टिकरण की राजनीति चल रही है, ये भेदभाव जातिवाद को बढ़ावा मिल रहा है, इसको नहीं मिलना चाहिए, चुनावों में भी नहीं मिलना चाहिए। और जो लोग जो, अ, विकास करना चाहते हैं उसको वोट दे, जातिवाद को ना देखें।
ए, ए, क्या यहाँ पर आपको लगता है कि तुष्टिकरण की राजनीति चल रही है?
तुष्टिकरण की राजनीति यहाँ तीन तीन मंत्री है, लेकिन इस बीकानेर का दुर्भाग्य है कि हमारे जो मंत्री जी हैं वो जैसे कोलायत के हैं तो वो कोलायत का विकास करेंगे, वो पूर्व पश्चिम या अन्य जिलों से उनको कोई मतलब नहीं। खाजूवाड़ा के मंत्री हाँ, उनको स्टेट के बारे में सोच, पास के जिलों के कुछ नहीं हो रहा है।
मंत्री तो पूरे स्टेट के होते हैं, लेकिन
जैसे पूर्व से हैं तो वो पूर्व की बात करेंगे। ये दुर्भाग्य है हमारे बीकानेर संभाग का।
सर तुष्टिकरण से आप भी सहमत हैं क्या? तुष्टिकरण, तुष्टिकरण की राजनीति क्या गहलोत सरकार कर रही है?
ऐसा है सर कि यहाँ पर मैं काफ़ी लोगों के मैंने विचार सुने हैं और मैंने देखा है कि वो कुछ इस पर्टिकुलर कुछ घटनाओं तक ही सीमित हैं।
ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि जो सरकार जिसने पाँच साल तक राज किया है, क्या पाँच साल में उसका विरोध कितना हुआ, ये चीज़ बेसिकली देखने वाली है। क्योंकि ऐसी ऐसी जैसे गहलोत सरकार थी तो उन्होंने जैसे निःशुल्क दवा योजना की, क्या आज कौन ऐसा व्यक्ति है जो उन दवाओं का लाभ नहीं लेता? इसी को अगर पीछे देखा जाए तो निस्संदेह जो बीजेपी गवर्नमेंट आई थी तो उन्होंने उस दवाओं की जितनी संख्या थी उस संख्याओं से उसको आधी कर दिया गया। जब उसको लगा कि नहीं अब ये गलत हो रहा है, हो सकता है वापस ये गवर्नमेंट रिपीट नहीं होगी, तब उन्होंने जाकर उसको वापस चेंज किया। ऐसा क्यों होता है?
जवाब कौन देंगे सर?
सर एक और बड़ा मुद्दा है, कोई भी बड़ा चुनाव होता है उसमें सबसे बड़ा मुद्दा होता है डेवलपमेंट। आपने जैसे बार बार बोला बीकानेर से तीन मंत्री है, इतनी बड़ी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री है, यहाँ पे इतना मूंगफली का उत्पादन होता है, इतना सरसों का उत्पादन होता है, पर एक बड़ी इंडस्ट्री कोई भी मंत्री यहाँ पे ला नहीं पाया, ना लगा पाया। यहाँ पे इतना बड़ा कोलायत में माइनिंग का हब है, सूरतगढ़ थर्मल पावर प्लांट से सिर्फ हमें गैस लानी है, यहाँ के सारा रॉ मटेरियल जाता है गुजरात मोरबी, डेवलपमेंट होता है वहाँ पे, फिनिश रॉ मटेरियल जाता है यहाँ से गुजरात, फिनिश गुड्स वहाँ से यहाँ आता है। कुछ भी डेवलपमेंट रिलेटेड तीन तीन मंत्री होने के बाद नहीं हो पाया।
अब कहा जा रहा है कि बीकानेर में जो था उसे भी बाहर ले गए। उस, तो ये, ये क्यों?
वो तो है ही, प्लस
जी
यहाँ तो इंडस्ट्री लगानी चाहिए थी, यहाँ शिक्षा विभाग का हब होना चाहिए था, वो आप बाहर ले गए, रेलवे बाहर ले गए, बल्कि इंडस्ट्री आपको लगानी थी।
इंडस्ट्री रिलेटेड कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुआ,
सीधा सा जीता जागता उदाहरण है राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय, वो आज बीकानेर के अंदर है,
सिर्फ नाम का है, है जरूर नाम का है।
मैं इसमें ये कहना चाहूँगा कि ऐसा कोई विश्वविद्यालय नहीं था कि जो पहले डेवलपिंग में स्तर में बीकानेर में नहीं है। सारे स्टूडेंट आप देखिए, ग्रामीण से शिक्षा की जो अलग जगह है वो निस्संदेह बीकानेर के अंदर जितनी शिक्षा की अलग जगह है वो पहले के मुकाबले आज की तारीख में कितनी है। कोई आज अगर इसको ये, ये देखे कि जो ग्रामीण के क्षेत्र थे जो कभी शैक्षिक स्तर पर नहीं थे वो आज पूरे बीकानेर के अंदर आ रहे हैं। बाहर से स्टूडेंट है वो बीकानेर में आकर के शिक्षा ले रहे हैं और अपना विकास कर रहे हैं।
शिक्षा विभाग पर ये कह रहे हैं कि आ, कोई बाहर नहीं गया शिक्षा विभाग। शिक्षा के मामले यहाँ भी तकनीकी विश्वविद्यालय हैं, बाहर से लोग छात्र आते हैं,
इस
कौन से आते हैं यहाँ? कोई नहीं आते होते। तकनीकी विश्वविद्यालय नाम मात्र का बिल्कुल मतलब
मतलब अब भट्टे बैठे हुए हैं कॉलेज के, वहाँ पे पढ़ाई होती नहीं है और सारे के सारे अपने रिश्तेदारों को, इन मंत्रियों ने अपने रिश्तेदारों को वहाँ पे नौकरियां दे दी।
ना सारी ये तो बात वाली बात बीजेपी वाले बात कर रहे हो, ऐसा कोई बात नहीं है सर।
हाँ।
जैसा हो रहा हाँ ठीक है, शिक्षा में विश्वविद्यालय तो एक नहीं कई खोल दिए, पर तो वो भी कोई स्टैंडर्ड के नहीं है। और तुष्टिकरण की यहाँ कोई बात नहीं है, सब प्रेम से रहते हैं, सब बात है। कोई बीकानेर में कोई तुष्टिकरण की ऐसी बात है, किसकी तुष्टिकरण हुआ है? कहाँ कोई हिंदू मुस्लिम नहीं है,
कोई हिंदू मुस्लिम नहीं है ना।
बीकानेर, बीकानेर में नहीं है, बीकानेर में ऐसा नहीं।
बिल्कुल नहीं है यहाँ पे हिंदू मुस्लिम के।
बीकानेर में नहीं है, मैं ऑल राजस्थान की बात कर रहा हूँ।
बीकानेर में ऐसा नहीं है, हम तो और ऑल ओवर की बात करते हैं, ऑल ओवर की बात की तुष्टिकरण की, बाकी बीकानेर में ऐसा नहीं है। बीकानेर में अभी तक ऐसा कोई कांड नहीं हुआ है, ऐसी कोई घटना नहीं हुई है।
कहाँ से बात आ गई यहाँ?
मंच के माध्यम से जो अगर आप उठाना चाहते हो तो आपके मंच पदाधिकारियों को ये रिक्वेस्ट करूंगा कि बीकानेर के डेवलपमेंट की बात करें आप। आज एयर कनेक्टिविटी की कोई बात नहीं कर रहा है, दो सौ ढाई सौ से आदमियों की ज़्यादा की कोई इंडस्ट्री नहीं है यहाँ पर। क्यों नहीं है? एयर कनेक्टिविटी नहीं है।